What is the volume strength of 100 ml of H2O2 solution which produces 5.6 liter of oxygen at 1 bar and 0 degree centigrade? अब अब देखिए सिंपल, मैंने आपको क्या बताया था कि जो भी आपके फॉर्मूले क्या होता है, वन लीटर में आपका सपोज 10 लीटर हो गया आपका ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है, इसका ये मतलब है। अब इन्होंने क्या है कि 100 इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 100 ml प्रोड्यूस कर रहा है 5.6 लीटर्स, तो हमें 1000 ml के लिए करना है, तो 1000 ml में कितना हो जाएगा, देखिए 5.6 डिवाइड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय 1000, ये क्या हो जाएगा 56 लीटर्स। Got it. सो यानी 1 लीटर प्रोड्यूसेस 556 लीटर हो गया, ये लीटर में था ना गाइस। नाउ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको वॉल्यूम स्ट्रेंथ निकालनी हो और नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी ना दी हो तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, जो नॉर्मेलिटी वाला फॉर्मूला है ना उसको यूज कर लो। यानी ये वाला फॉर्मूला था आपका, समझ में आप, तो n by two into thirty four आपने यूज कर लिया, इक्वल्स टू सिक्सटी एट अपॉन बाईस पॉइंट चार equals to volume strength. Now n क्योंकि नहीं दिया हुआ है, आप एज्यूम कर लो इसमें वन है, राइट। ये सेवनटीन हो गया और ये फोर टाइम्स हो गया, and V S equals to क्या हो जाएगा twenty two point four upon four, और ये क्या हो जाएगा लग five point six gram per litre.